कौन है और निराश कौन है? दोस्तों, प्रसन्न व्यक्ति वह है जो स्वयं निरंतर अपना मूल्यांकन करते हुए अपने आप में सुधार करता रहता है, जबकि दुखी व्यक्ति वह है जो सिर्फ दूसरों का मूल्यांकन करता है, हर समय उनकी बुराई, आलोचना, निंदा और ईर्ष्या करता है। नमस्कार, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। दोस्तों, आज है 8 नवंबर 2020 और दिन है रविवार का। तो दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती आवेदन में त्रुटि संशोधन के लिए सचिव से गुहार लगाई गई, लेकिन सचिव प्रताप सिंह बघेल से कोई भी संतोषजनक जवाब न मिलने पर अभ्यर्थी खाली हाथ लौट गए और सोमवार से एससीईआरटी यानी कि राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद कार्यालय लखनऊ पर धरना देने का निर्णय लिया है। अभ्यर्थियों का कहना है कि उनके आवेदन में जो त्रुटियाँ हैं उससे मेरिट प्रभावित नहीं हो रही है, लिहाजा तैनाती में कोई बाधा नहीं होनी चाहिए, इसलिए उन्हें संशोधन का अवसर दिया जाना चाहिए। बात करते हैं इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर शिक्षक भर्ती के बारे में। तो पूरी जो प्रक्रिया है वो कंप्लीट हो गई है। तो पूरी प्रक्रिया कंप्लीट होने के बाद यानी कि 16 से लेकर 30 नवंबर के बीच परिषदीय विद्यालयों में नियुक्ति पाने के बाद विद्यालय आवंटन पत्र पाने वाले कुल अट्ठाईस हज़ार दो सौ तीस शिक्षकों के प्रशिक्षण की घोषणा कर दी गई है। विद्यालय आवंटन पाने वाले शिक्षकों की संख्या जारी होने के बाद अब तय हो गया है कि प्रदेश में कुल इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर सहायक अध्यापक के पदों के सापेक्ष अट्ठाईस हज़ार दो सौ तीस ही नियुक्ति पा सके हैं। तो कुल मिला के तीन हज़ार सैंतालीस पद ये रिक्त रह गए। नियुक्ति पत्र जारी होने के बाद बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र और आवेदन पत्र के मिलान में अलग-अलग जानकारी मिलने पर नियुक्ति रद्द किए जाने के बाद अंतिम रूप से मात्र अट्ठाईस हज़ार दो सौ तीस अभ्यर्थी ही विद्यालय आवंटन के पात्र पाए गए और इस प्रकार से तीन हज़ार सैंतालीस जो सीटें हैं वो रिक्त रह गई हैं। पंचायत चुनाव के बारे में बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव को लेकर हालाँकि अभी अलग-अलग खबरें आ रही थी, लेकिन अब जो खबर है उसके मुताबिक ये जो पंचायत चुनाव हैं वो यूपी बोर्ड परीक्षाओं से पहले कराने की तैयारी है। कई जिलों में 9 नवंबर यानी कि कल से जो है परिसीमन का कार्य भी शुरू हो जाएगा। तो थोड़ी सी नज़र इस पर भी डाल लेते हैं क्योंकि इससे जो है उत्तर प्रदेश की परीक्षाएँ और प्रतियोगी परीक्षाओं पर भी प्रभाव पड़ना है। तो देखिए, राज्य सरकार यूपी बोर्ड परीक्षा से पहले फरवरी 2021 में पंचायत चुनाव कराने की तैयारी में है, यानी कि पंचायत चुनाव फरवरी में होंगे। गौतम बुद्ध नगर, गोंडा, संभल और मुरादाबाद जिलों में ग्राम पंचायतों के परिसीमन की प्रक्रिया सोमवार यानी कि 9 नवंबर से शुरू हो जाएगी। इन चार जिलों में 2015 में परिसीमन नहीं हो पाया था। पंचायतों के पुनर्गठन की अधिसूचना का गजट नोटिफिकेशन 18 दिसंबर तक कर दिया जाएगा। पिछले पाँच सालों में नगरीय निकायों में जो सीमा विस्तार से बयालीस जिले प्रभावित हुए हैं, उनमें ग्राम पंचायतों के परिसीमन का कार्य इसी माह पूरा कर लिया जाएगा। साल के आखिर तक पंचायतों की मतदाता सूची का पुनरीक्षण भी हो जाएगा। गौरतलब है कि प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायतों का कार्यकाल अगले माह 25 दिसंबर को समाप्त हो रहा है। तो 25 दिसंबर को जो कार्यकाल है पंचायतों का वो समाप्त हो जाएगा। इसके पहले चुनाव होने थे, लेकिन कोरोना की वजह से ये चुनाव नहीं हो सके हैं। अपर मुख्य सचिव पंचायती राज मनोज कुमार सिंह ने गौतम बुद्ध नगर, गोंडा, संभल, मुरादाबाद जिले में ग्राम पंचायतों के पुनर्गठन और परिसीमन के आदेश जारी कर दिए हैं और इसके लिए जो समय सारणी है वो भी डिक्लेयर कर दी गई है। तो समय सारणी पर भी एक संक्षिप्त नजर डाल लेते हैं। तो 9 से 20 नवंबर तक प्रस्ताव लिए जाएंगे। 21 से 25 नवंबर तक ग्राम पंचायतों के पुनर्गठन और परिसीमन के लिए जिला स्तर पर तैयार प्रस्ताव का अंतिम प्रकाशन होगा। 2 दिसंबर तक अंतिम प्रकाशन पर आपत्तियां होंगी और इसके बाद 6 दिसंबर तक पंचायत निदेशालय को सारी सूचनाएं भेजी जाएंगी। निदेशालय स्तर पर 7 से 13 दिसंबर के बीच अधिसूचना जारी होगी। अधिसूचना का गजट नोटिफिकेशन 14 से 18 दिसंबर के बीच किया जाएगा। और जैसा कि मैंने कल आपको बताया था कि कल प्रयागराज में और उत्तर प्रदेश में जो इसमें डीएलएड की परीक्षा चल रही है उसमें गणित और सामाजिक विज्ञान का पेपर जो था वो लीक हुआ था। तो डीएलएड पेपर लीक होने के मामले में 21 परीक्षार्थियों पर केस दर्ज करवाया गया है। शुक्रवार सामाजिक विज्ञान सेमेस्टर दो का पेपर लीक होने के मामले में शनिवार को 21 परीक्षार्थियों के खिलाफ शहर कोतवाली में मुकदमा दर्ज किया गया। एफआईआर दर्ज होने के बाद नकल माफियाओं में पूरा दिन अफरा तफरी रही। डायट प्राचार्य ने चेताया कि नकल माफियाओं को किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। जिले के सत्रह केंद्रों पर डीएलएड की परीक्षा हो रही है और परीक्षा के दौरान शुक्रवार को दूसरे सेमेस्टर की सामाजिक विज्ञान का पेपर लीक हो गया था। दूसरे पाली की परीक्षा से पहले गेट पर चेकिंग के दौरान परीक्षार्थियों के प्रवेश पत्र और हाथ पर प्रश्नों के उत्तर लिखे मिले थे। इनका मिलान करने पर अधिकतर प्रश्नों के उत्तर सही मिले थे। इसके बाद डायट प्राचार्य ने पूरे मामले से जिलाधिकारी व विभाग के अधिकारियों को अवगत कराया था। डायट प्राचार्य प्रभुराज चौहान ने बताया कि शहर क्षेत्र के सोनी धापा बालिका इंटर कॉलेज में पेपर लीक आउट होने के मामले में कुल 21 परीक्षार्थियों के खिलाफ शहर कोतवाली में मुकदमा दर्ज कराया गया है। और इसी के साथ प्रयागराज से खबर आ रही है कि डीएलएड 2019 द्वितीय सेमेस्टर गणित की परीक्षा जो है वो निरस्त कर दी गई है। परीक्षा दीपावली के बाद होगी। ढाई लाख प्रशिक्षु जो हैं वो फिर से परीक्षा देंगे। तो प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक बनने की जो डीएलएड की परीक्षा है वो भी पेपर आउट का शिकार हो गई है। पीएनबी के मुख्यालय वाले शहर प्रयागराज से लगातार पेपर आउट होने के प्रकरण सामने आ रहे हैं। सचिव ने डीएलएड 2019 सेकंड सेमेस्टर गणित की परीक्षा प्रदेश भर में निरस्त कर दी है। वहीं इसी सेमेस्टर में मऊ जिले के एक केंद्र की सामाजिक विज्ञान की परीक्षा निरस्त की गई है। दोनों परीक्षाएं दीपावली बाद फिर से कराई जाएंगी और बीटीसी व डीएलएड की परीक्षाएं प्रदेश भर में 30 अक्टूबर से चल रही हैं, जो 11 नवंबर तक चलेंगी। और फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए एक बड़ी खबर है कि पुलिस भर्ती में गलत लंबाई नापने के खिलाफ बड़ी संख्या में याचिकाएं देख हाई कोर्ट ने एक सवाल किया है कि जो लंबाई मापने का उपकरण है क्या वो सही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो खबर है उसको देख लेते हैं।
पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2018 में बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों की लंबाई गलत नापने के मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने पुलिस भर्ती बोर्ड द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे उपकरण की गुणवत्ता पर सवाल उठाए हैं। कोर्ट ने कहा कि लंबाई गलत नापने के खिलाफ इतनी बड़ी संख्या में दाखिल हो रही याचिकाओं से मेडिकल परीक्षण की विश्वसनीयता पर सवाल उठता है। दिनेश सैनी और 35 अन्य तथा इस प्रकार की दर्जनों याचिकाओं पर सुनवाई कर रहे न्यायमूर्ति अजय भनोट ने पुलिस भर्ती बोर्ड से कई बिंदुओं पर जानकारी मांगी है। याचिकाकर्ता सतीश यादव के अधिवक्ता अग्निहोत्री कुमार त्रिपाठी का कहना था कि याचीगण की लंबाई उनकी वास्तविक लंबाई से कम नापी गई है। कोर्ट ने पुलिस भर्ती बोर्ड से पूछा है, क्या उनके द्वारा लंबाई मापने के लिए इस्तेमाल में लाया जा रहा जो उपकरण है वो गुणवत्ता मानक के अनुरूप है? क्या उपकरण आईएसआई मानक के हैं अथवा किसी अन्य मान्यता देने वाली संस्था से प्रमाणित हैं? ऐसा कोई प्रमाण पत्र हो तो उसको प्रस्तुत किया जाए। उपकरण द्वारा गलती करने की कितनी संभावना है और कितनी गलती अनुमन्य है? कोर्ट ने पूछा कि ऐसी गलतियाँ होने का क्या कारण है और उसे दूर करने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं। इस्तेमाल की जा रही मशीन को लेकर क्या निदेशक भार माप द्वारा कोई प्रमाण पत्र दिया गया है? याचियों का यह भी कहना था कि मेडिकल बोर्ड के निष्कर्ष के खिलाफ अपील का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि अपील करने पर पुनः उसी समय उसी मशीन से लंबाई नापी जाती है। याचीगण का कहना था कि यदि उनकी लंबाई की नाप इलेक्ट्रॉनिक उपकरण से की जाती है तो उनको कोई आपत्ति नहीं होगी। इस पर कोर्ट ने भर्ती बोर्ड को ऐसे केंद्रों की पहचान करने के लिए कहा जहां लंबाई मापने का इलेक्ट्रॉनिक उपकरण उपलब्ध हो। और फ्रेंड्स, इसी के साथ आपको बता दें कि जैसा कि मैंने कल आपको सूचित किया था कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सचिव को एक धमकी भरा पत्र मिला था, जिसके खिलाफ जो है जांच चल रही है। तो उसी के रिगार्डिंग ये न्यूज़ है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के चेयरमैन और सचिव को धमकी देने वाले के मामले की जांच शुरू हो गई है। शनिवार को पुलिस ने आयोग कार्यालय पहुंचकर सचिव से बातचीत की, साथ ही आयोग अध्यक्ष से भी मिलने के लिए समय मांगा। पुलिस इस बात का पता लगाने में जुटी है कि किसी ने शरारतन ऐसा किया या उसके पीछे कोई साजिश है। 12 अक्टूबर को आयोग कार्यालय में पत्र भेजकर दोनों अफसरों को जान से मारने की धमकी दी गई थी, जिसमें दो दिन पहले सिविल लाइंस पुलिस ने अज्ञात में मुकदमा दर्ज किया था। शनिवार को सिविल लाइंस पुलिस की एक टीम आयोग कार्यालय पहुंची। यहां उसने मुकदमावादी व सचिव जगदीश से बातचीत की और प्रकरण की पूरी जानकारी हासिल की। उधर भ्रष्टाचार मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष से भी फोन पर पूछताछ की। हालांकि उन्होंने साफ कहा कि इस घटना से उनका कोई लेना देना नहीं है, कोई व्यक्ति संगठन को बदनाम करने के लिए इस तरह के कृत्य कर रहा है। और चलते चलते आपको बता दें कि फैज़ाबाद स्टेशन का नाम अब अयोध्या कैंट होगा। उत्तर प्रदेश लखनऊ के डीआरएम संजय त्रिपाठी ने शनिवार को बताया कि इसके लिए केंद्र सरकार को प्रस्ताव भेजा जा चुका है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप TGT PGT 2020 परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं तो हमारे इस चैनल को यानी कि TGT PGT का जो चैनल है इसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा। टेलीग्राम पर आपको मिलेगा।
सर्च करिए at the rate T G T P G T दो हज़ार बीस लिख कर। और हमारा जो मुख्य चैनल है इससे तो कनेक्ट होना आपका अपरिहार्य है, बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर जो चीज़ें आपको मिलती हैं वो अन्यत्र आपको कहीं नहीं मिलती हैं। सर्च करिए at the rate study with Gyan Prakash और हमसे कनेक्ट हो जाइए। तो फ्रेंड्स ये थी आज की सारी updates. Thank you so much for watching the video. मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।